हेलो फ्रेंज दिस ट्रेक अम एम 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 अनोच कुमार आज हम उन्बॉक्स करने वाले हैं रेडिमी का 3S तो चलिए उन्बॉक्स करते हैं सबसे पहले जानने वाली बात यह है कि रेडिमी 3S जो है दो वेर इंडिया में अविलेबल है एक 3S और एक 3S प्राइम प्राइम जो है और यह 4G फोन है आप इसमें 4G SIM कार्ट चला सकते हैं तो हमार पार जो फोन है वो गोल्ड कलर का है बात करें इसकी डिजाइन की तो फुल मैटल बोरी डिजाइन इसमें दिया है जो काफी अच्छा फील देता है और काफी हैंडी फोन है काफी हैंडी फोन मुझे लगा और बात करते हैं स्पैक्स की इसकी तो IPS LED पैनल इसमें दिया हुए है जो की 5 इंचिस की डिस्प्ले के साथ आता है HD डिस्प्ले है इसकी जो 720P को सपोर्ट करती है 294 का PPI है जिसका मतलब कि जो स्क्रीन के जो पिक्सल है डिंसिटी वो काफी अच्छी है आपको काफी कलेरिटी मिलेगी पिक्सल फटेवे बिल्कुल मेजर नहीं आएंगे जो बात करते हैं कि फोन के साथ क्या-क्या आता है एक चार्जर आपको नॉर्मल मिलता है एक डाटा केबल और जैसे कि आपको पता है कि इन मॉडल जो ऑनलान फोन में शोमी को फोन में जैतर हैंट्री आपको नहीं मिलता है बात करते हैं इसके कैमरा की तो 13 मेगा पिसल का कैमरा LED फ्लैश के साथ आता है पांच मेगा पिसल का सेल्फी कैम और सबसे बड़ी बात जो की बैटरील इफस की बहुत अच्छी है एक ताली सो एमच की बैटरी इसमें दी हुई है अगर आप सिम कार्ट नहीं चला पाएंगे अगर अगर चलाते हैं तो एक सिम कार्ड आप यूज कर पाएंगे 16 GB इसकी इंटर्नल है और 128 GB तक यह जाता है प्राइम में जो है दो 32 GB मिलती है आपको और आयर ब्लास्टर है आयर ब्लास्टर का मतलब यह आप अपने घर के टीवी या एसी को इससे कंड्रोल कर सकते हैं रैम की बात करें तो 2 GB की रैम इसमें दी ही है और स्नैपड्रेवन का स्नैपड्राइगन 430 चीपसेट इसमें दिया गया है 1.4 GHz का Octa-Core processor है इसमें और 6.01 जो Marshmallow है उसके साथ यह device आता है बात करें अभी तक मैंने जतना इसको यूज किया है मुझे थोड़ा सा ना जाने क्यों हलका था phone slow लगता है अगर बात करें Redmi Note की तो पता नहीं Redmi Note 3 से से compare करना ठीक है कि नहीं पर थोड़ा सा मुझे slow लगा क्योंकि आगे चलाने में यूज करने में थोड़ा सा समय ले रहा था और अभी जैसा कि आप देख पा रहे हैं थोड़ा सा जो बूट होने में जो बूट नि कह सकते जो अपने loading है वो उसको थोड़ा सा ज्यादा समय ये ले रहा है और थोड बाकी से सब कुछ मुझे फाइन लगा इसके अंदर बाकी फुल रिव्यू में इसका करके आपको बाकी इसके फीचर से बता पाऊंगा खैर यह ती हमारी unboxing और जो overall मैंने आपको इसके बार में बताया Thanks for watching Tech MM